सब्सक्राइब करें THE SPEED STUDY channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर स्वागत है। और हम लोग जो है आज जो हमारी GEOGRAPHY की सीरीज चल रही है उसके आगे चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप सभी को रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई और जो है आप लोग हमेशा खुश रहें और सदैव जो है ऊंचाइयों को प्राप्त करें। और हम लोग जो है आज उसके आगे, जैसा कि कल हमने जो है डिस्कस किया था पार्ट वन पार्ट टू, आज हम उसके आगे डिस्कस करेंगे। ठीक, तो आज हम लोगों का जो टॉपिक रहेगा वो GEOGRAPHY SPECIAL का पार्ट थ्री रहेगा। स्क्रीन पर लगा दिया गया है GS special geography complete practice top 1000 questions। जी हाँ दोस्तों, तो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन लगा दिया गया है और देखिए सभी क्वेश्चन, जैसा कि हमने बताया था कि आप लोग इसको नोट्स बनाइए और कल जो आपकी अच्छी क्लास चलेगी, अर्थात अच्छी क्लास का मतलब कि कल वाली जो पूरी रिवीजन रहेगी, class one, class two, class three तीनों आप लोग देख लीजिएगा, उसका रिवीजन कल करवाया जाएगा जिसमें आपको आकर्षक उपहार दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपने क्लास टू नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा। तो एक बार जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए कि आप लोग उपस्थित हो गए हैं। दोस्तों अगर आपको न पता हो तो इसके पहले हमने जो है क्लास टू चलाई थी, क्लास टू भी वही था, आप उसको देख लीजिए। Class one, class two, class three तीनों क्लास देख लीजिए। उसके बाद कल जब आपका टेस्ट होगा, रिवीजन होगा, जिसमें आपको आकर्षक उपहार दिया जाएगा, तो उसके लिए आपको फ़ायदा रहेगा। तो इसलिए जो है आप तीनों क्लास अगर नहीं देखे हैं तो उसको ज़रूर देख लीजिए, उसके बाद कल आप टेस्ट दीजिए। करते हैं पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लग गया होगा, क्या कह रहा है देखिए, कह रहा है भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है। जी हाँ दोस्तों, कह रहा है कि भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है। पहला मैग्नीशियम की मौजूदगी, दूसरा फास्फेट की मौजूदगी, तीसरा फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी, चौथा खाद मिट्टी की मौजूदगी। दोस्तों अगर हम आपको ये बताएं कि लाल रंग आता क्यों है मिट्टी में, तो देखिए चूंकि हमको पता है कि जो लाल रंग है ये लोहे के जंग लगने के कारण आता है, ठीक। तो जब मिट्टी में लोहे के ऑक्साइड पाए जाएंगे, अर्थात लोहे के तत्व पाए जाएंगे, तभी मिट्टी आपकी लाल रंग की होगी। तो दोस्तों इसमें अगर हम लोहे की बात करें तो देख रहे हैं ऑप्शन सी जो आपका दिख रहा है, ऑप्शन सी जो आपका दिख रहा है फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी।
ठीक है ना। तो फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी, और फेरिक ऑक्साइड का मतलब होता है, फेरिक का मतलब होता है लोहा, तो जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या कह रहा है देखिएगा। लाल मिट्टी पर, दूसरा क्वेश्चन, लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि, दोस्तों सुनिएगा, लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि पहला, इसकी जल धारण क्षमता कम होती है, दूसरा, यह अत्यधिक दूषित होती है, तीसरा, जैविक घटक इसके साथ मिश्रित नहीं होते हैं, और चौथा, यह लाल रंग की होती है। तो दोस्तों अगर हम इसमें बात करें तो यह लाल रंग की होती है, इसका तो कोई तात्पर्य है नहीं कि लाल रंग का होती है इसलिए खेती करना कठिन है। जैविक घटक इसके साथ मिश्रित नहीं होते हैं, यह अत्यंत दूषित होती है। तो चूंकि अब अगर खेती कर रहे हैं तो दूषित से तो कोई मतलब है नहीं। इसमें देखिए जो पहला ऑप्शन है, इसकी जल धारण क्षमता कम होती है, तो ये इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसकी जल धारण क्षमता कम होती है, ये इसका सही हो जाएगा। अगर हम बात करें तो इसमें देखिए फास्फोरिक अम्ल, अगर इसकी बात करें तो इसमें फास्फोरिक अम्ल, उसके बाद इसमें फास्फोरिक अम्ल, कार्बनिक तत्व, जैविक पदार्थ, उसके बाद चूना, चूना व नाइट्रोजन। जी हाँ दोस्तों, चूना व नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। क्या क्या हमने बताया? फास्फोरिक अम्ल हमने बताया, कार्बन हमने बताया, जैव तत्व हमने बताया, चूना हमने बताया, नाइट्रोजन हमने बताया। इसकी सबकी कमी पाई जाती है और इसकी जल धारण क्षमता कम होती है। इसी की वजह से, इसी की वजह से लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन होता है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न अगर हम डिस्कस करें, अगला प्रश्न डिस्कस करें तो कह रहा है कि कृषि प्रयोजन के लिए मिट्टी का कौन सा प्रकार बेहतर है। जी हाँ दोस्तों, कृषि प्रयोजन के लिए मिट्टी का कौन सा प्रकार बेहतर है। देख रहे होंगे आप लोग, लिखा है इसमें क्या लिखा है देखिएगा, इसमें कह रहा है कि मिट्टी का कृषि प्रयोजन के लिए मिट्टी का कौन सा प्रकार बेहतर है, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सैलाबी प्रकार। और आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सैलाबी प्रकार क्या है, तो देखिए सैलाब का मतलब क्या होता है, सैलाब कहीं देखा सैलाब आएगा, बाढ़ आएगा, अर्थात जो नदियों द्वारा, जो हमारा नदियों द्वारा बहाकर, नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी, नदियों द्वारा बहाकर लाई गई जो मिट्टी होती है वही हमारी जो है सैलाबी, सैलाबी मृदा कहलाती है। जी हाँ दोस्तों, और अगर हम इसकी बात करें तो इसे एक नाम और दिया जाता है, इसे एक नाम और दिया जाता है जो कि है इसका खादर मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, आप लोग एक पढ़ते होंगे खादर बांगर, तो खादर मिट्टी इसको कहते हैं। और आगे अगर बात करें दोस्तों तो इसमें जो है ना, इसमें पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना, कार्बनिक तत्व की प्रचुरता होती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे हमने लाल मिट्टी में पढ़ा था कि फास्फोरिक अम्ल, कार्बन और फास्फोरस और हमारे जो चूना होते हैं इनकी कमी पाई जाती है, उसी तरह खादर मिट्टी की बात की जाए या सैलाबी मिट्टी की बात की जाए तो इसमें इन सब तत्वों की प्रचुरता होती है और इसी की वजह से इसमें उपज ज़्यादा होती है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न अगर हम आपको देखें तो कह रहा है ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, ग्रेट उत्तरी, प्रश्न समझिएगा, ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पहला कछारी मिट्टी या एलुवियम, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी। तो दोस्तों अगर हम ग्रेट उत्तरी समतल की बात करें तो देखिए ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में जो आपका है कछारी या जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, कछारी या जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। और अगर हम आगे बात करें तो इस मिट्टी का जो क्षेत्रफल है ना वो पंद्रह लाख पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर है। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर है और इसमें जो है रेत, गाद, मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। रेत, गाद और मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। तो ये सभी तत्व हैं दोस्तों, ये सभी तत्व हैं। रेत भी जानते होंगे आप, सिलिका है। तो ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कछारी मिट्टी पाई जाती है। अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है, कह रहा है कपास की काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, आप लोग इसका कमेंट करिए, बताइए कि कपास की काली मिट्टी को क्या कहा जाता है। कल के एपिसोड में हमने देखा था कि जो है, जो हमारे राज्यों से संबंधित प्रश्न थे वो हमने चर्चा किया था और बहुत सारे बच्चों ने अच्छा जवाब दिया था, जिसमें पहले नंबर पर अर्थात सबसे ज़्यादा सही उत्तर देने में जो है शालिनी जायसवाल नाम की एक लड़की है, उन्होंने जो है सबसे ज़्यादा आंसर दिया था। उसके बाद फिर जो है एक लड़की है उसमें था रूपम शुक्ला नाम से थी और एक लड़की शिवानी सिंह नाम से थी, दीपक थे, पंकज थे, मुकेश थे, देवेश थे, आशीष थे। इन लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा आंसर दिया था। तो दोस्तों आप लोग भी आंसर दिया कीजिए ताकि देखें कि हाँ कौन सा बच्चा जो है ज़्यादा जवाब दिया है। तो और आपको बता दें कि कल जो आपकी सीरीज़ रहेगी, जो कि आपकी पढ़ो और जीतो प्रतियोगिता का महत्वपूर्ण भाग रहेगा, उसको आप लोग देखना ना भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। अभी जो है नौ बजे तक जो है उसको लगा दिया जाएगा उस पर, ठीक, तो आप शेयर कर सकते हैं, उसकी लिंक एक्टिवेट हो जाएगी। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे, काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, पहला लिखा है आलूवियन मिट्टी, दूसरा रेंगुर मिट्टी, लोमी मिट्टी, क्ले मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, अगर हम काली मिट्टी की बात करें, कपास की काली मिट्टी, चूंकि काली मिट्टी में कपास की पैदावार ज़्यादा होती है। जी हाँ दोस्तों, काली मिट्टी में कपास की पैदावार ज़्यादा होती है और इसीलिए जो है इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों कपास की काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो कपास की काली मिट्टी को जो है रेंगुर मिट्टी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, और वहीं अगर हम आगे बात करें, एक मिनट रुक जाइएगा, वहीं अगर हम आगे बात करें तो ये कहाँ कहाँ पाई जाती है? ये आपका महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, मतलब ये आपके पश्चिमी वाले हिस्से में पाई जाती है और इसका जो क्षेत्रफल है वो पाँच लाख वर्ग किलोमीटर है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो क्षेत्रफल है वो पाँच लाख वर्ग किलोमीटर है। और वहीं अगर हम बात करें तो यह मिट्टी, काली मिट्टी जो होती है, ये कपास के लिए, किसके लिए? कपास के लिए, कपास की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त होती है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न अगर हम चर्चा करें, कह रहा है मिट्टी को रेंगुर भी कहा जाता है। अब कौन सी मिट्टी है जिसको रेंगुर मिट्टी कहा जाता है? अभी अभी हमने जवाब दिया, क्या जवाब दिया कि काली मिट्टी जो आपकी है, काली मिट्टी को जो है क्या कहते हैं? रेंगुर मिट्टी कहते हैं। और यह कहाँ पाई जाती है? अभी हमने बताया कि पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, मतलब ये पश्चिमी वाले इलाके में पाई जाती है और इसका क्षेत्रफल पाँच लाख वर्ग किलोमीटर है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है काली मिट्टी के लिए सर्वाधिक उपयुक्त नकदी फसल कौन सी है? अभी अभी जस्ट हमने बताया दो क्वेश्चन में, तो इसका क्या सही ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, कपास हो जाएगा। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो कह रहा है भारत में कपास की फसल का फसल मुख्य रूप से उगाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, सेम टू सेम प्रश्न, कहाँ पे उगाई जाती है? काली मिट्टी में उगाई उगाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न अगर हम देखते हैं तो क्या कह रहा है समझिएगा। अब अच्छा एक बार एक मिनट रुक जाइएगा थोड़ा, अगर हम चर्चा करें इस पे कि काली मिट्टी में ही क्यों कपास उगाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, कपास काली मिट्टी में ही क्यों उगाया जाता है? तो इसमें आपका लोहा, इसमें आपका चूना, इसमें आपका कैल्शियम, इसमें आपका पोटास, इसमें आपका एल्यूमिनियम, इसमें आपका मैग्नीशियम, ठीक, इसमें आपका फास्फोरस, इसमें आपका जैव पदार्थ, ठीक, इनकी सबकी जो है, इन देखिए इसमें इनकी सबकी जो है क्या पाई जाती है, जैव पदार्थ नहीं, जैव पदार्थ छोड़ के बाकी सब, फास्फोरस हो गया आपका, चूना हो गया आपका, कैल्शियम हो गया आपका, एल्यूमिनियम हो गया आपका, पोटास हो गया आपका, मैग्नीशियम हो गया आपका, इनकी सबकी प्रचुरता पाई जाती है, अधिकता पाई जाती है। और जैव पदार्थ की कमी पाई जाती है, जैव पदार्थ और नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। इसी की वजह से इसमें जो है कपास जो है मुख्य रूप से उगाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। देखिए अगर आप लोग हमारा उत्साह बनाए बढ़ाएंगे तो आपको निश्चित ही यहाँ पे बहुत फ़ायदा होने वाला है, ये जान लीजिएगा आप लोग। अगला प्रश्न देखिए, तमिलनाडु, उड़ीसा और छोटा नागपुर और मेघालय के छोटे हिस्सों में पाई जाने वाली डॉट डॉट मतलब मिट्टी का रंग लाल होता है, यह कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है। और ऑप्शन में आपका है जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, दो ऑप्शन और लिख लीजिएगा, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी। ऑप्शन नंबर सी आपका है लैटराइट मिट्टी और ऑप्शन नंबर डी आपका है रेंगुर मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, चार ऑप्शन हैं, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, लैटराइट मिट्टी, रेंगुर मिट्टी। आप लोग इसका जवाब दीजिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो जो भारत के छोटे हिस्से हैं, तमिलनाडु, उड़ीसा, छोटा नागपुर का पठार, मेघालय, यहाँ सब पे जो मिट्टी पाई जाती है वह लैटराइट मिट्टी पाई जाती है। हल्का लाल रंग का जो लैटराइट मिट्टी है इसका कलर लाल होता है। और अगर हम इस मिट्टी की खासियत की बात करें, हमने बता दिया कि लैटराइट मिट्टी अर्थात ऑप्शन सी सही होगा। अगर हम इसकी खासियत की बात करें दोस्तों तो इसकी खासियत जो है देखिएगा, यह पहली चीज़ तो लोहे तथा एल्युमिनियम में समृद्धि होती है, मतलब लोहा यानी कि एफई, एल्युमिनियम यानी कि एल अधिक होता है, ठीक, पहला चीज़। दूसरा चीज़ बात करें तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, चूना और जैविक पदार्थों की कमी होती है। जी हाँ दोस्तों, यह कम उर्वरता वाली मिट्टी है। जी हाँ दोस्तों, यह कम उर्वरता वाली मिट्टी है। जी हाँ दोस्तों, आगे अगर हम बात करें तो अगर कम उर्वरता है, इसमें कम उर्वरता है तो ये कृषि के लिए भी उपयुक्त नहीं होगी। हाँ दोस्तों, तो ये था क्वेश्चन नंबर नौ का पूरा एक्सप्लेनेशन। अगले प्रश्न पर हम चलते हैं, किसकी उपस्थिति के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है? जी हाँ दोस्तों, किसकी उपस्थिति के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है? फेरिक ऑक्साइड, नमी, जैव पोषक तत्व, मैग्नीशियम ऑक्साइड। पहले क्वेश्चन में इसका जवाब हमने बताया था, इसका सही जवाब हो जाएगा फेरिक ऑक्साइड। जी हाँ दोस्तों, इसका सही जवाब हो जाएगा फेरिक ऑक्साइड। अगला देखते हैं क्वेश्चन, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रक है? देखिए न्यूनतम छिद्रक का मतलब कि कौन सा ऐसा, ऐसी मिट्टी है जिसमें जो छिद्र होते हैं वो छोटे होते हैं। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा चिकनी मिट्टी, अर्थात ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, चिकनी मिट्टी जो है इनके कणों का आकार जो होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो दो एम एम होता है। जी हाँ दोस्तों, इनके कणों का आकार जीरो दशमलव जीरो जीरो दो एम एम होता है। वहीं अगर हम आगे बात करें तो जबकि गाद भारी मिट्टी दिख रही होगी आपको, इनके जो गाद भारी मिट्टी के कणों का आकार जो है वो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो से लेकर के जीरो दशमलव जीरो पाँच एम एम के बीच होती है। जी हाँ दोस्तों, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो से लेकर के जीरो दशमलव जीरो पाँच एम एम के बीच होती है। वहीं अगर हम बात करें कणों के आकार की, तो इनके कणों का आकार जो होता है किसके, जो आपकी ये रेतीली मिट्टी होती है, ऑप्शन नंबर ए देख रहे होंगे आप, रेतीली मिट्टी में जीरो दशमलव जीरो पाँच से दो एम एम, जी हाँ दोस्तों, जीरो दशमलव जीरो पाँच से दो एम एम के बीच जो है होता है। ठीक, तो ये था क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अगले प्रश्नों पर चलते हैं हम लोग। कह रहा है भारत में सबसे ज़्यादा खेती किस फसल की की जाती है? जी हाँ दोस्तों, भारत में सर्वाधिक खेती किस फसल की की जाती है? तो मैं अगर आपको बताऊं 2015-16 के आंकड़े, कृषि मंत्रालय के 2015-16 के आंकड़े, तो सबसे ज़्यादा खेती धान की होती है। याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा खेती धान की होती है, धान का मतलब चावल। उसके बाद फिर गेहूं की होती है। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा खेती धान की होती है, उसके बाद गेहूं की होती है। अगर हम धान की बात करें तो लगभग तैंतालीस दशमलव थ्री नाइन मिली हेक्टेयर, जी हाँ दोस्तों, एम एच तैंतालीस दशमलव थ्री नाइन मिली हेक्टेयर धान की खेती होती है, और यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। वहीं अगर गेहूं की बात की जाए तो तीस दशमलव दो तीन मिली हेक्टेयर, जी हाँ दोस्तों, तीस दशमलव दो तीन मिली हेक्टेयर ये आपका गेहूं की जो है पैदावार होती है। और यही आंकड़ा जो है 2016-17 में भी रहा है। जी हाँ दोस्तों, यही आंकड़ा 2016-17 में भी रहा है।
ठीक, आगे देखते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर तेरह। कह रहा है कि बड़े पैमाने पर केसर का उत्पादन किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, केसर का उत्पादन सबसे ज़्यादा मात्रा में कहाँ किया जाता है? तो अगर हम इसका सही ऑप्शन बताएं, ऑप्शन नंबर ए है आपका हिमाचल प्रदेश, बी है गुजरात, सी है जम्मू कश्मीर, डी है केरल। तो दोस्तों केसर का जो सर्वाधिक उत्पादन होता है वो आपका कहाँ पे होता है? तो वो जम्मू कश्मीर में होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, भारत में जो केसर की सबसे ज़्यादा पैदावार होती है वो जम्मू कश्मीर की घाटी में होती है। वहीं अगर अगले प्रश्न की बात करें, प्रश्न नंबर चौदह, तो क्या कह रहा है देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कच्चे रेशम का उच्चतम उत्पादक है? जी हाँ दोस्तों, कौन सा भारतीय राज्य कच्चे रेशम का सबसे ज़्यादा उत्पादक करता है? ए है केरल, बी है आंध्र प्रदेश, सी है कर्नाटक और डी है महाराष्ट्र। बताइए आप लोग इसका जवाब क्या होगा, जल्दी जल्दी आप लोग बताइए इसका जवाब क्या होगा। तो दोस्तों इसका अगर हम सही जवाब की बात करें तो इसकी सही जवाब हो जाएगा कर्नाटक। जी हाँ दोस्तों, अगर हम 2015-16 की बात करें, 2015-16 की बात करें तो कच्चे रेशम का कुल, कुल जितना कच्चे रेशम का उत्पादन होता है उसका लगभग 34%, कितना, लगभग 34% जो है कर्नाटक में उत्पादन किया जाता है। और वहीं कर्नाटक में शहतूत रेशम की बात की जाए तो शहतूत रेशम का उत्पादन 48% किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, शहतूत रेशम का उत्पादन 48% किया जाता है। और वहीं अगर शीर्ष पांच राज्य की बात की जाए दोस्तों, शीर्ष पांच राज्य की बात की जाए, पहले नंबर पे कर्नाटक, दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश, तीसरे नंबर पर आपका असम, चौथे नंबर पर आपका झारखंड और पांचवें नंबर पर आपका पश्चिम बंगाल है। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ है। आगे अगर अगले प्रश्न की बात करें, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें तो क्या कह रहा है कि नीचे दिए गए कथन और कारण दिए गए हैं, सुनिएगा। कथन एक क्या कह रहा है, भारत में दुग्ध उत्पादन दुनिया के अन्य देशों की तुलना में कम है। पहला, भारत में दुग्ध उत्पादन दुनिया के अन्य देशों की तुलना में कम है। फिर दूसरा, भारत के पशुपालक गरीब हैं। ठीक, दो चीज है। अब इसमें हमको ये बताना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। जैसे देख रहे होंगे आप, देख रहे होंगे कि कह रहा है कि सही मतलब अब इसमें क्या सही है और क्या गलत है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें तो भारत जो है विश्व में पहले स्थान पर है दुग्ध उत्पादन में। दोस्तों भारत दुग्ध उत्पादन में दुनिया में पहले नंबर पे है, तो जो आपका पहला है ये तो गलत हो गया। जी हाँ दोस्तों, पहला जो है आपका वो गलत हो गया। फिर दूसरे की बात की जाए, भारत के पशुपालक गरीब हैं, ये तो सही है कि भारत के पशुपालक गरीब हैं। तो दोस्तों इसमें देख रहे हैं ऑप्शन नंबर बी कि ए गलत है लेकिन आर सही है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। वहीं अगर हम आगे प्रश्न की बात कीजिए करें तो कह रहा है डॉट डॉट के बाद भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फूल उत्पादक देश है। जी हाँ दोस्तों, फूलों के उत्पादन में भारत जो है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है। जी हाँ दोस्तों, तो पहले नंबर पर कौन है? तो पहले नंबर पर आपका चीन है। जी हाँ दोस्तों, विश्व में सबसे ज़्यादा फूल उत्पादन की बात की जाए तो चीन के बाद भारत का आता है। लेकिन वर्तमान की बात की जाए तो विश्व का सबसे बड़ा फूल उत्पादक वो नीदरलैंड पर है। जी हाँ दोस्तों, वो क्या है? नीदरलैंड है। वहीं अगले प्रश्न की चर्चा की जाए तो कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रमुख चाय उत्पादक राज्य है? जी हाँ दोस्तों, कौन सा भारत का एक प्रमुख चाय उत्पादक राज्य है? A Andhra Pradesh, B Paschim Bengal, C Orissa, D Maharashtra. जी हाँ, बताइए आप लोग इसका सही जवाब दीजिए क्या हो जाएगा। तो दोस्तों अगर हम 18वें क्वेश्चन के सही जवाब की बात करें तो पश्चिम बंगाल जो है चाय उत्पादक राज्य है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मतलब कुल चाय का अट्ठानवे परसेंट, जी हाँ दोस्तों, कुल चाय का अट्ठानवे परसेंट जो है पश्चिम बंगाल में चाय का उत्पादन किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगले प्रश्न की अगर बात करें हम, अगले प्रश्न की बात करें तो कह रहा है भारत का कौन सा राज्य 2015-16 का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य था? जी हाँ दोस्तों, 2015-16 में गन्ना उत्पादन के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादन अपने उत्तर प्रदेश में हुआ था। जी हाँ दोस्तों, 2015-16 में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन 2015-16 में हुआ था। वहीं अगर हम अगले प्रश्न की बात करें दोस्तों तो अगला प्रश्न क्या कह रहा है, दक्कन के पठार, दक्कन के पठार की प्रमुख फसल क्या है? जी हाँ दोस्तों, अभी अभी हमने बताया था कि दक्कन के पठार के इलाके में, चाहे आपका दक्कन का पठार हो चाहे आपका तमिलनाडु हो, यहाँ कुल जो है आपके, रुक जाइएगा, यहाँ कुल जो है आपके कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। और काली मिट्टी में कौन सी फसल होगी? तो काली मिट्टी में दोस्तों कपास की फसल होगी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। फिर वहीं अगले प्रश्न की बात की जाए तो कह रहा है भारत का <clears throat> भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? जी हाँ दोस्तों, भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? A Bihar, B Orissa, C Paschim Bengal, D Jharkhand. तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा, देखिए जूट का उत्पादन, जूट का उत्पादन अगर 2015-16 के 16 के आंकड़े आंकड़े की बात की जाए, जी हाँ दोस्तों, अगर 2015-16 के आंकड़े आंकड़े की बात की जाए, आप लोग जल्दी से कमेंट करिए और बताइए, और सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए। दोस्तों देखिए, अगर जो है आप लोग शेयर नहीं करेंगे तो क्लास नहीं चलाऊंगा मैं, फिक्स है। अगर आप लोग शेयर नहीं करेंगे तो क्लास नहीं चलेगी। अगर आपको लग रहा हो कि हाँ यहाँ पर आने से आपको कुछ फ़ायदा हो जाता है तो आप लोग क्लास शेयर किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाने का प्रयास किया कीजिए, और आप चाहेंगे तो आप ला सकते हैं, फिक्स है। आप अगर चाहेंगे तो आप ला सकते हैं। तो दोस्तों कल का मैं और वेट करूंगा, अगर कल जो है आप लोग 200-300 बच्चे नहीं पहुंचाए तो मैं क्लास नहीं चलाऊंगा, फिक्स, एकदम फिक्स। तो ये आपके ऊपर है, आप क्या करते हैं। तो चलिए हम चर्चा करते हैं 2015-16 के आंकड़े की बात अगर की जाए तो पश्चिम बंगाल राज्य में, पश्चिम बंगाल राज्य में जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा यानी कि छिहत्तर सड़सठ, सात हज़ार छः सौ सड़सठ गांठों का उत्पादन हुआ। आप सोच रहे होंगे अब सर जी गांठें क्या हैं, तो देखिए गट्ठा जिसको बोलते हैं तो उसकी बात हो रही है। सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में हुआ, इसके बाद में आपका बिहार में हुआ, इसके बाद आपका असम में हुआ, उसके बाद आपका उड़ीसा में हुआ। जी हाँ दोस्तों, पहले नंबर पर पश्चिम बंगाल, फिर दूसरे नंबर पर आपका बिहार, तीसरे नंबर पर आपका तीसरे नंबर पर आपका असम और चौथे नंबर पर आपका उड़ीसा। जी हाँ दोस्तों, अगले प्रश्न की अगर बात की जाए तो कह रहा है एम एस स्वामीनाथन नामक अनुवांशिकी, एम एस स्वामीनाथन द्वारा नामक अनुवांशिकी विद ने किसमें भूमिका निभाई थी? पीली क्रांति, श्वेत क्रांति, हरित क्रांति, काली क्रांति। तो देखिए स्वामीनाथन, एम एस स्वामीनाथन जो थे वो आपकी हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन जो है वो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। और इसमें, इसमें जो है गेहूं, भारत में गेहूं के उत्पादन का सबसे सफल विकास किया था। मतलब गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा कब हुआ था? हरित क्रांति के समय हुआ था। जी हाँ दोस्तों, अगले प्रश्न की बात की जाए तो विश्व में भारत का सर्वाधिक सबसे ज़्यादा भाग कौन सी फसल उगाता है? तो दोस्तों भारत की बात अगर की जाए, विश्व में भारत का सबसे ज़्यादा भाग कौन सी फसल उगाता है? तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा गन्ना। विश्व में भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी फसल उगाई जाती है? गन्ना, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में, जो कि आपके महाराष्ट्र में, जो कि आपके मध्य प्रदेश में, जो कि आपके तमिलनाडु में, जो कि आपके कर्नाटक में, जो कि आपके बिहार में आदि राज्यों में उगाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, वहीं अगर हम अगले प्रश्न की बात करें और आज का आखिरी प्रश्न, तो निम्नलिखित में से विकल्पों में से एक विकल्प चुने जो भिन्न है। तो काफ़ी, चावल, गन्ना और तंबाकू। अगर इसमें हम भिन्न फसल की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका भिन्न फसल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए सभी दिए गए सभी में काफ़ी, तंबाकू, गन्ना ये सब नकदी फसल हैं, बगानी व नकदी। जी हाँ दोस्तों, बगानी व नकदी फसल हैं, और जबकि चावल जो है ये आपका खाद्यान्न है। जी हाँ दोस्तों, तो ये था आज का हमारा 24 प्रश्न। और दोस्तों अगर आपको ना पता हो तो जैसा कि हम बताए हैं कि हमारे चैनल पर बहुत सी सारी क्लासेस चली हुई हैं और हमने आज तक जो है लगभग 270 क्लास डिस्कस किया है, लेकिन अगर आप लोग शेयर और सपोर्ट नहीं करेंगे तो क्लासेस नहीं चलेंगी। तो आप लोग शेयर किया कीजिए, सपोर्ट किया कीजिए। जैसे कि आप देख रहे होंगे गोल्डन रूल पजल का, पजल आप लोग देखते होंगे जिसमें रहता है कि चार मंजिला इमारत है, ए तीसरे पर नहीं है, बी दूसरे पर नहीं है, यम जो है वो पी और क्यू के बीच में है। तो इस तरह के जो प्रश्न हैं वो हमने चलाई है एकदम सीरीज, और पूरा एक घंटे की वो मैराथन क्लास है, उसको ज़रूर आप लोग देखिएगा। वहीं अगर आपको न पता हो तो फिगर काउंटिंग की हमने जादुई ट्रिक बताई है बिना सूत्र के कि कैसे हम आंकड़ों की गिनती करेंगे। तो ये सारी क्लासेस आपको हमारे प्लेलिस्ट में पड़ जाएगी। आई बटन आपको दिख रहा होगा, जब स्क्रीन पर क्लिक करेंगे तो ऊपर आई की तरह बना होगा।